तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको एच यू का 3 phase का ब्लोअर मोटर कैसे चेक करते हैं इसके बारे में बताने वाला हूं। तो आप देख पा रहे होंगे कि मेरे सामने एच यू है और यहां पे आप देख पा रहे होंगे कंट्रोल पैनल है। यहाँ पे दिखा दिखाने की कोशिश करूँगा। आज हमने पाया कि ये ब्रेकर जो है ट्रिप था, तो हमने इसको ऑफ कर दिया। मैं इसको ओपन करके आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ब्रेकर ट्रिप होने का रीज़न ये है कि शॉर्ट शॉर्ट सर्किट हो सकता है या फिर जो है हाई एम्प्स हो सकता है, यानी ओवरलोड, या फिर जो है इक्विपमेंट का ग्राउंड होना हो सकता है। तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, ये ब्रेकर देखने को मिल जाएगा और इसके बगल में जो है आपको डिस्कनेक्ट स्विच देखने को मिल जाएगा। दोनों ही हमने ऑफ कर लिया और यहाँ पे देख पा रहे होंगे H U four control starter लिखा हुआ है। तो यहाँ पे एक की दिखाई देगा देगा आपके सामने। तो ये आपको ब्लोअर सेक्शन का जो डोर है ओपन करने के लिए की टाइप है, एलेंकी एलेंकी टाइप यहाँ पे। तो ये अनलॉक कर लेंगे। ये डोर को ओपन करने के लिए यहाँ पे लॉक दिया हुआ है, इसको अनलॉक कर लेंगे और उसके बाद से हम डोर को ओपन कर लेंगे। इस ये चारों जो है हमने लॉक को अनलॉक कर लिया है एलेंकी की मदद से। अब इसको हम ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आपको दिख, देख पा रहे होंगे यहाँ पे इसके अंदर आपको ब्लोअर मोटर दिखाई दे रहा है विथ पुली और वी बेल्ट पे ये लगा हुआ है। देख पा रहे होंगे ब्लोअर पे भी पुली लगा हुआ है और वी बेल्ट पे देख पा रहे होंगे। मैं घुमा के दिखा देता हूँ, बहुत ही स्मूथली घूम रहा है, लेकिन हमको चेक करना है मोटर, जैसे कि मैंने वीडियो में बताया। तो मोटर को चेक करने के लिए यहाँ पे एक देख पा रहे हो रस्सी लगा हुआ है, जो कि जो होज इसमें दिखाई दे रहा है, ये होज, तो होज को होल्ड करने के लिए रस्सी बांधा हुआ है। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद जो है इसके जो इसका जो वायरिंग बॉक्स है, वायरिंग बॉक्स पे 4 स्क्रू लगा हुआ है। स्क्रू को ओपन कर लेंगे सबसे पहले, आसानी से आराम से ओपन कर लेंगे। और ये ब्रुक हंसेन का ये जो है मोटर है, 3 phase का मोटर है। तो सबसे पहले हम जो ये वायरिंग बॉक्स को ओपन कर लेते हैं। चारों स्क्रू ओपन करने के बाद जो है इसको स्मूथली ऐसे उठाएंगे तो आराम से ये बॉक्स जो है ओपन हो जाएगा, कवर जो है ओपन हो जाएगा। देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये कुछ टर्मिनल आपको दिखाई दे रहा होगा, इसमें कुछ प्लास्टिक भी है, प्लास्टिक में कुछ है तो इसके बैग में, तो हम देख लेते हैं क्या है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कुछ यहाँ पे कॉपर की प्लेट रखी हुई है और ये वायरिंग बॉक्स देख पा रहे होंगे, 6 वायर इसमें है, 6 वायर है। इसकी वायरिंग जो है आपको अभी जो है डेल्टा मोड में है, डेल्टा वायरिंग डेल्टा वायरिंग हुई है इस इस समय। इसका वायरिंग जो है नेम प्लेट पे देख के हम पता कर सकते हैं कि कौन सी वायरिंग करनी है, डेल्टा और या स्टार वायरिंग करनी है। जैसे भी वायरिंग करनी है आप कर सकते हैं। तो ये अभी डेल्टा वायरिंग है, 6 वायर इसमें लगे हुए हैं। और डेल्टा वायरिंग करने का सबसे आसान तरीका मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा कि यहाँ पे जो यहाँ पे जो प्लेट लगे प्लेट है, मैं दिखा देता हूँ। ये प्लेट को छः सिक्स टर्मिनल पे यहाँ पे देख पा रहे हैं, ऐसे कुछ लगा देना है, ऐसे लगा देना है। जैसे तीन वा, तीन वायर जो आपका L one L two L three का रहता है और 3 वायर जो है वाइंडिंग का रहता है इसमें। तो ऐसे जो है आपको डेल्टा वायरिंग हो जाती है। अगर स्टार वायरिंग करनी है तो स्टार वायरिंग के लिए आपको जो है आपको यहाँ पे देख पा रहे होंगे, मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। आपके प्लेट को ऐसे लगा लेना है, ऐसे लगाने से आपका स्टार वायरिंग हो जाता है। इसका स्टार वायरिंग और डेल्टा वायरिंग की हम बात किसी और वीडियो में कर लेंगे, जैसे ही मैं आपको जस्ट नॉलेज के लिए मैं ये बता रहा हूँ। और उसके बाद से मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा कि इसकी इसको चेक कैसे करते हैं। मोटर को चेक करने का सबसे आसान तरीका जो मैं बताऊँगा 3 phase के मोटर को, तो उसको चेक करने के लिए आपको एक क्लैम्प मीटर की ज़रूरत पड़ेगी। तो क्लैम्प मीटर आपको ले लेना है और उसको ओम्स मोड में क्लैम्प मीटर को रख देना है। ओम्स मोड में डालने के बाद इसको देख पा रहे हो ओम्स मोड में है ये क्लैम्प मीटर। आपको स्टेप बाय स्टेप वाइंडिंग इसकी चेक कर लेनी है, इसका वाइंडिंग का ओम्स जो है चेक कर लेना है। तो ओम्स चेक करने के लिए देख पा रहे होंगे मैंने इसको ओम्स मोड में डाल दिया और एक L1 और L2 का ओम्स चेक कर लेंगे। और ओम्स जो है 3 phase में जो रहता है सिमिलर होना चाहिए, देख पा रहे होंगे three point two point seven, two point three है, देख पा रहे होंगे जितना भी ओम्स आएगा ये सिमिलर ओम्स आएगा आपको L1 L2 के बीच में और या L2 L3 के बीच में या L1 L3 के बीच में जितना भी ओम्स आएगा ये सिमिलर ओम्स आएगा। अब हम इसकी ग्राउंडिंग चेक कर लेंगे। ओम्स देख पा रहे होंगे आपने ओम्स चेक कर लिया, अब इसकी ग्राउंडिंग चेक कर लेंगे। ग्राउंडिंग चेक करने के लिए आपको जो है आपके क्लैम्प मीटर को आपको कंटिन्यूटी मोड में डालना पड़ेगा। यहाँ पे देख पा रहे हैं कंटिन्यूटी मोड में हमने इसको डाल दिया। सबसे पहले आपको ग्राउंडिंग जो है आपस में टच करके चेक कर लेना। उसके बाद से एक वायर जो है आपका जो क्लैम्प मीटर का एक वायर जो है ग्राउंड पे और दूसरा वायर जो है टर्मिनल पे लगा देना है। जैसे इसमें अगर साउंड आ रहा है तो इसका मतलब आपका जो है मोटर या इक्विपमेंट जो है ये ग्राउंड है। देख पा रहे होंगे जैसे मैंने स्टेप बाय स्टेप एक एक टर्मिनल को चेक कर रहा हूँ तो सब में ये बीप आ रहा है। अगर किसी एक भी टर्मिनल में ग्राउंड के साथ बीप आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपका जो है मोटर ग्राउंड है। तो इस तरीके से आप मोटर का ग्राउंडिंग चेक कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई हो और कोई भी सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं।